इसे किस तरह से नहीं ये तो अभियान समीति के कारकारणी की बैठक थी जो लोग उपलब दी थी और स्वाभाविक रूप से दो तीन चीजों चीजें जो महत्वपुर्ण हैं उन पर हम लोगों ने विमर्ज किया और उसमें सबसे पहले तो चरन वार मतलब पृथम चरन दूतिय चरन जिस तरीके से अलग-अलग लोग सवाच्छेत्रों में चुनाओ उन चुनाओ छेत्रों के मद्दे नजर जो राष्ट्रिय जनतांत्रिक गठ बंधन के विभिन घटक दल हैं उनके बीच आपसी कॉडिनेशन को पूरे मजबुती से हम लोग देखते रहेंगे और दूसरी बात जो कारिक्रम हमारे मुख्य मंत्री जी या प्रणान मंत्री जी का है चाहे मुख्य मंत्री जी का दूसरे घटक दल के उमिद्वारों के छेत्र में है या प्रणान मंत्री जी का हम लोग के दल के उमिद्वार के छेत्र में है उन में कैसे अधिक से अधिक लोगों तक हम लोग पहुँच सके और अधिक से अधिक सफल सभा कड़ा सके इन सब चीजों पर विस्तार से हम लोगों ने बात की है और अभी तक की जो इस्तिती है और अभी तक सुरवाती दोर में जो हमारे इंडिये के अलग-अलग तक दल है सबों का आपसी जो कॉडिनेशन है संयोजन है ये बहुत ही अच्छा है और हम लोगों ने उसकी भी समीच्छा की कि अलग-अलग दलों से कैसा रिस्पॉंस है या कैसा कॉडिनेशन चल रहा है तो सब जगह से अभी न सिर्फ संटोस जनक सूचनाएं मिली है बलकी सरहनी है सब जगह से अच्छे स्थालमेल से हम लोग का काम होगा गया नमादम में भी मुख्यमंतरी का रोड्शो बिल्कुल मुख्यमंतरी जी का कारिक्रम दोनों तरह से होगा कि कुछ आम सभाएं पब् कंफर्म नहीं हम हो चके हैं और अगर पहले कंफर्म हो जाने दीजिए फिर आपको पार्टी के तरफ से बता है कि समस्तिपूर से चर्चा है कि सर वो चुनाव लड़ सकते हैं तो एक तरफ अभी जब हम कर रहे हैं कि वो किसी दूसरे पार्टी में गए हैं इसी की कोई हमको अधिकारिक सुचना नहीं है तो आप उससे एक कदम आगे चुनाव लड़ने के बाद पर हमारी प्रतिक्रिया क्या पूछ रहे हैं हम कर रहे हैं कि पहले यह तो पता होने दीजिए कि वो कहां गये हैं जब ने चुनाव लड़ने की बात होगी है जला दिक्कत है इंदे परफ़ाब कर लंगे चुनाव प्रचार में निकल गए आज बैठा खेर दो ती से को बेटा प्रबात है कर लो सटल हो जाओ तो पर पाइक पीछे करो रही है मैं प्रचार में निकर रहे हैं प्रदान जी जमूरी आए थे ठीक है दमाद के लिए परिवारबाद पर बोले कहा परिवारबाद पर बोले परिवारबाद आपको भी पता है लालु जी ने अपना सारा लिस्ट जारी कर दिए बहुत सारे चीजे जो है उसको छुपाने के लिए इस तरह की बात करते हैं लेकिन देश की जनता और खासतर पर बिहार की जनता इनको बहुत अच्छे से समझ गई है और सही समय पर मुझे लगता है को अब बना बात सबसक्राइब करें, इसको बताई गील. हमक्स में 10 साल के चाहएं की अधिर तरेल्रा बाकी है? ऐसा कुछ नहीं है, मुझे लगता है, उसका कुछ नहीं है — जन्ता को भर्माने के लिए और उनको बल्गलाने के लिए इस तरह की बात करते हैं. मैं बार बार यही कह रही हुँ ना कि वह अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए उनका पता है ने डिवलप्मेंट में जो वादा किया था उसमें से कौन सा वादा उन्होंने पूरा किया पंदर लाग सब के खाते में आएंगे बेरोज़गारों के लिए काथ प्रतेकवर् हुआ था जितने नोजवानों को रोज़गार मिला यहां पर रोज़गार कहने का मतलब सरकारी नौकरी लालू जी पर भी सवाल खड़ा किया कि जो जमीन के बदले लालू जी के उपर नब्बे से सवाल खड़ा करते आएं लोग आदे भी करते रहेंगे लेकिन जनता हमार हमें पुरा उमीद था कि यह सवाल जरूर आप करेंगे देखिए दो भाई में आपस में नोग्षोग होता है और हम लोगों को उस समय में जो हुआ वो मेरे लिए भी अच्छा नहीं था ना ही हमारे छोटे भाई ती जिसमीं जी के लिए अच्छा था और उससे हमें भी न पंदर का भी नुक्सान हुआ था खैर वो बात हो चुका है बीद गया है उस समय में तो सिर्फ हमारा नम्मर में घोस्ता हुआ इसके लिए हमने खोरा साथ है सकते की कुरोध पढ़कर हमने कर दिया था लेकिन आप कल्प्रा कीजिए जिन्होंने हमारे सीरे में ठंजर भोक अब और आने वाला समय में जब दोधाई है घर है परिवार है तो छोटा पोटा लोग्षक हुआ उसको हम लोग अभी आने वाले समय में उसको दूर करेंगे इस बात और उनको भी समझना चाहिए लालते इंका काम क्या है अंदेरे पर जला करना है है न और कई पार्टी के अलग अलग सिंबल है तीर भी है तो तीर क्यों रख्यों भाई मिसाइल रगी अब फूल तो फूले बना रहा है लोगों को जो फूल है वो तो सबको फूल बना रहा है देश की जलता को तो उसका क्या हो क्यों तो एलीडी का जमाना है इसका जमाना है लेकि जड़ा मोधी जी अपने बगल में अपने साथी माली मुकमती जी से पूछ लेते हैं कि दुनिया खतम हो जाएगी काहल लग हो जाए किस बात में बोलते हैं क्योंकि जमाना हाइटेक हो गया है उसी बात पर ना मुकमती जी कहता है फोन उन मत चालू करो पोर्ट पर लाता है सब लोग अब थोड़ा दिन में दुनिया खतम हो जाएगा तो सबसे पहले जो उनके साथी है उनको ने समझाना चाहिए उनको तो यह सब बिकार्टी बाते हैं असल बात क्या थो कल जमूई में परदान मंत्री जी ने शुरुआत की लेकिन कल परदान मंत्री जी ने एक शब्ध भी परिवार वात के खिलाब नहीं बोला और पहला चलंग में जहां भी चुना हो रहा है NDA अलाइंस ने सभी पड़िवार वालों को ही टिकेट दिया है तो पर्दान मंत्री जी कुछ भी कहते है भाजपा का लोग हम गोते रहा कि गोबर्ट देख करके बुलेगा कि दो खाओं हलुआ है समझें पर्दान मंत्री जी की बात उपे रही लेकिन आपको अमित शाजी से भी पूछना चाहिए और हम पूछना चाहते कि भीया अभी ये बता दिजिए चलता को कि पर्दान मंत्री जी वहला कौन-कौन सा जुमला है फिर पाज में मत बूले आ रहे चुनावी समय में तो जुमले बूले जाते हैं लेकिन वो लोग जुमला बोलता है और हम लोग जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं अब लोग 17 माइने आये तो पांच लाग सरकारी नौक्री हम लोग ने दिया है किल मुख्यमंत्री जी भी कह रहे हैं नौक्री का जिक्र कर रहे हैं बताओ जो मुख्यमंत्री 2020 में कहते हैं कहां से पैसा लाएगा अज संभव है आज उनको भी हम नौक्री की बात करवा रह यही परिवर्तर है यही फर्क भाजपा और महागरमंदन में हैं हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं वो जागब हो चुका है भाजपा का यानि जो बात हम लोग कहते थे कि सर्मिधान और लोतर्द पर खत्रा है आज भाजपा के लोग ही जो है भाशन कर रहे हैं खुल करके बोड़ रहे हैं कि सर्मिधान को खत्ब करना है यह बाबा शाब अब्रेद करका लिखा सर्मिधान जो देश को जोड़ने का काम करता है जहां समाजी दिना है कि साथ साथ सब का सम्मान है सब का दिखान दिया गया है और जब सभुधान खतब हो जाएगा तो लोगतंत खतब होगा तो लोटिंग खतब हो जाएगी जो आप वोट करना चाहते हैं आज शुदित पे है सरकार दूए इनका असली अजिंडा है कि उससे सबते खतब हो जा और एक ताना शाही पुरे देश में जो है वो लागू हो जाए और कोई पहली बार भाजपा की देता ने ने बोला दकशिन भारत में भी भाजपा की ने बोला राजिस्तान में भी भाजपा की ने ने बोला और लगतार ये विहार में हो रहा है जब लोग जागुरुख हो गए जब अधिकार के लिए लगने लगे जब दलित्तों की पाटियां बढने लगी जब अती पिछडों का पाटियां बढने लगा पिछडों की पाटियां बढने लगे तो बीजेवी को डर हो गया उसलिए चाहते हैं कि संविधान को खतब कर द तो आज है कि मुकेश साहनी जी ने आज महागरबंधन जो है उसमें शामिल हुए है और हम सब लोग पुरा राश्ट्री जन्ता दल परिवार सभी हमारे महागरबंधन के सभी साथ ही इतका हम लोग स्वागत करते हैं और आप लोग सब लोग जाग रहे हैं कि आज शामिल हो रहे हैं लेकिन इससे पहले महागरबंधन में हम लोगों ने सीटों का एलान कर दिया है सीटें बता दी गई है कौन सा सीट कॉंग्रेस के खाते में गया और कौन से सीटें जो है लेफ्ट पार्टिय के खाते में गई है और कौन कौन लोग कितने कितने सीटों पर लड़ेगा तो आज मुकेश साहनी जीने एक महतपुन निर्दय लिया है बिहार के हित के लिए सल्विधान और लोगतां के आरेक्शन को बचाने के लिए तो हम लोग इंका स्वागत करते हैं और साथी साथ हमारी भी जिम्मवारी बनती है कि इनको साथ लेकर के हम चलने का काम करें और इनको भी सपान लेए तो उसी तर्स पर जैसा आप लोग के जनकाली में है जैसा महागरबंदन ने एइलान किया था इसी जगे पे कि 26 सीटे जो है राष्ट्री जन्ता दल चुनाव लेए तो हम राष्ट्री जन्ता दल अपने कोटे में से उस 26 सीटों में से हम तीन सीट जो है मुके साथी जी गो हमारे पार्टी का दिन्दे हुआ है पार्टी का दिन्दे हुआ कि तीन सीटे जो है वो मुके साहनी जी को दी जाए है राष्ट्र धन्जी का फिन्दे है और वो तीन सीटे पहला गुपाल गंज है दूसरा जजार्पूर है और तीसरा जो है मोटिहाली सीज जो है यह फैसला हुआ है कि यह तीन सीटों पर मुकेज साहनी जी की पाथी चुना वेड़ा अत्याधनी सुधाओं से लेस्ट गॉर्ट गरे सीवेसी स्कूल चोगाई नरसरी से 10 तक